प्रभु का वचन कहता है यशायाह 49 वाक्यांश 15 और 16 में, मैं तुझे नहीं भूल सकता, देख मैंने तेरा चित्र अपनी हथेलियों में खोद कर बनाया है। कितना सुंदर और अनमोल है प्रभु का यह वचन, और उतना ही सुंदर और अनमोल हैं आप लोग जिनको प्रभु ने बनाया है। इसी वचन के साथ शुरुआत करते हैं हमारे आज के नेशनल फैमिली bible quiz की, which is organized by Atmadarshan TV. उत्तर भारत की आत्मीय धड़कन Atmadarshan, powered by Peter Claver Sisters and FCC Congregation Amla Province, and co-powered by SPD Congregation INC Province. So जैसा कि आप बाकी एपिसोड्स में देख रहे हैं, हमारी ये bible quiz का सफ़र बहुत ही सुनहरा और बहुत ही आनंदमय जा रहा है। और इस सफ़र में आगे बढ़ते बढ़ते अब हम पहुंचे हैं हमारे तीसरे स्टेशन पर। पुराने रोमांचक सफ़र के साथ आगे का सफ़र भी हम यही आशा करते हैं कि और भी रोमांचक और भी एक्साइटिंग होगा। इसी एक्साइटिंग एपिसोड को शुरू करने के लिए मैं हमारे बीच आमंत्रित करना चाहूँगी हमारी चार धुरंधर टीमों को, जो कि अलग-अलग जगह से आए हैं इस bible quiz में पार्टिसिपेट करने। तो सबसे पहले मैं स्टेज पर आमंत्रित करना चाहूँगी हमारे नंदानगर इंदौर पैरिश से Mrs Shanti Matthews and Mrs Graceamma Joshi. And मज़े की बात यह है कि ये एक सिस्टर्स टीम है। जी हाँ, this is the first time on the show जहाँ पर दो बहनें इस bible quiz में पार्टिसिपेट कर रही हैं। So please put your hands together for them. अब मैं आमंत्रित करना चाहूंगी हमारी अगली team, that is team Mark को, जो एक सिंगल वुमन टीम है, but less than no other team, and that is Mrs Sumitra D'Souza, जो कि है हमारे Saint Francis Assisi Cathedral Parish Indore, Madhya Pradesh से। Please put your hands together for her.
अब मैं बुलाना चाहूंगी हमारे टीम लूक के पार्टिसिपेंट्स को, mister Gulab Baria and Mrs Sarla Baria को, जो कि आए हैं city of lakes Udaipur Rajasthan से। तो जोरदार तालियों से इनका स्वागत करें। एंड जैसा कि हमेशा होता है, last but certainly not the least, let's invite team John on stage with mother and son duo Madhuri Topo and Ankit Topo, जो कि आए हैं बेटमा पैरिश इंदौर मध्य प्रदेश से। तो जोरदार तालियों से इनका स्वागत करें।
आप सभी को यीशु। Atmadarshan national family Bible quiz में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत। अभी फिर से हमारे बीच में चार टीम्स तैयार हैं, जो कुछ इंदौर से है, कुछ उदयपुर से है और इस प्रकार नॉर्थ india के विभिन्न जगहों से हैं। वे लोग हमारे बीच में हैं। सेकेंड राउंड के लिए पूरी तरह से सुसज्जित आत्मदर्शन के इस स्टूडियोज पर हमें बड़ी खुशी है कि आप सबों ने हमारे इस कार्यक्रम को पसंद किया है और इस कार्यक्रम को बहुत सारे लोग देख रहे हैं। प्रभु के वचन को सिखाने का, सीखने का एक अनोखा मौका है। हम उस पर कामयाब होते जा रहे हैं। ज्यादा समय ना लेते हुए आइए हम quiz पर वापस लौटते हैं। आज के चार ग्रुप्स के बीच में चार राउंड्स है जो आप सबों को परिचित है। सर्वप्रथम राउंड है कंप्लीट the verse. यहां पर आपको पवित्र bible से एक वचन दिया जाएगा, गॉस्पेल और एक्ट्स ऑफ the apostle से। उसका आधा क्वेश्चंस हम यहां से देंगे और आपको इस वर्स को, इस वचन को पूरा करना है। बहुत सरल है। सही जवाब मिलने पर आपको 10 पॉइंट दिए जाएंगे। अगर नहीं आपसे बन पा रहा, कोई माइनस मार्क्स नहीं है। हम शुरुआत करेंगे संत मत्ती से और जो भी क्वेश्चंस यहां पर पूछे जाएंगे आपको 30 सेकंड का समय मिलता है कुछ राउंड्स को छोड़कर जवाब देने के लिए। अगर कोई सवाल पास होता है तो उसके लिए सिर्फ 10 सेकंड्स मिलते हैं, उसके अंदर उनको जवाब देना है। क्लियर है? तो पहले राउंड के लिए आप सभी तैयार हैं?
सभी तैयार हैं? जी। तो सवाल की शुरुआत मैं संत मत्ती से करना चाहूंगा। Saint Matthew, complete the words round. अभी आपका सवाल कंप्यूटर जी दिया जाए। सवाल है, जब तक कोई दोबारा जन्म ना ले, आपको इस वर्स को कंप्लीट करना है। संमति से सवाल। जवाब?
जब तक कोई दोबारा जन्म न ले ईश्वर।
आपका समय हो गया है। आप में से कोई इसको कंप्लीट करना चाहेंगे? जब तक कोई दोबारा जन्म ना ले। नहीं,
तब तक वह स्वर्ग राज्य में प्रवेश नहीं करेगा।
ऐसा नहीं है। तब तक वह स्वर्ग का राज नहीं देख सकता। हालांकि ये पासिंग राउंड नहीं है, मैं बस जानना चाह रहा था कि आप में से कितने लोगों को इसका जवाब आता है। संत योहन का सुसमाचार अध्याय 3 पद संख्या 3 पर यह लिखा गया है। सो अभी पहला सवाल के लिए कोई किसी को मार्क्स नहीं। हम दूसरे सवाल पर जाते हैं और यह सवाल जाता है सेंट मार्क को। आप तैयार हैं?
जी, मैं तैयार हूँ।
तो कंप्यूटर जी, इनके स्क्रीन में उनका सवाल दिया जाए। विश्वासियों का समुदाय एक हृदय और एक प्राण था। डैश। जो कुछ उनके पास था उनमें सबका साझा था। जवाब?
उनमें जो भी था वो सब एक साथ साझा करते थे।
Are you sure? इसको और इंप्रूव करना चाहेंगे? और कोई आप में से कोई इसको ट्राई करना चाहेंगे?
विश्वासियों का समुदाय एक हृदय और एक प्राण था। कोई भी अपनी संपत्ति अपनी नहीं समझता था। जो कुछ उनके पास था उनमें सबका साझा था। प्रेरित चरित्र अध्याय 4 पद संख्या 32। यहां पर भी किसी को मार्क्स नहीं मिल रहा है। अभी जाते हैं ये सवाल सेंट लूक के लिए। आप लोग तैयार हैं? ओके, तो कंप्यूटर सेंट लूक को अपना सवाल दिया जाए। मनुष्य रोटी से ही नहीं जीता है, वह डैश निकलने वाले हर एक शब्द से जीता है।
मनुष्य रोटी से ही नहीं जीता है, वह ईश्वर के मुख से निकलने वाले हर एक शब्द से जीता है।
सही है, सही है। तो इसका रेफरेंस बता सकते हैं, कहां से है, किस सुसमाचार में?
संत मत्ती।
ओके, और वचन किसी को पता है? ओके, कोई बात नहीं। हालांकि सवाल इतना ही था, मनुष्य रोटी से ही नहीं जीता है, वह ईश्वर के मुख से निकलने वाले हर एक शब्द से जीता है। संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय 4 पद संख्या 4। इसके साथ संत लूकस को मिलता है 10 पॉइंट्स। बहुत बहुत बधाई। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4। सेंट जॉन तैयार है? सवाल दिया जाए। ओके कंप्यूटर जी, उनके स्क्रीन में उनका सवाल दिया जाए। कारीगरों ने जिस पत्थर को बेकार समझकर निकाल दिया था, डैश।
वह किसी कोने का रह गया।
बस, और कुछ? बिल्कुल सही जवाब है क्या? हालांकि इसमें पासिंग नहीं है, फिर से मैं पूछना चाहूंगा, आप में से कोई ट्राई करना चाहेंगे?
वो कोने का पत्थर बन गया।
वो कोने का पत्थर बन गया, कोने में रह गया नहीं है। कोने अकेले होने से मैं मार्क्स नहीं दे पाऊंगा। कोने का पत्थर बन गया, कोने में रह गया मतलब कोने में रह जाते ना। हाँ, कोने का पत्थर बन गया मतलब वो बहुत ठोस मजबूत शिला जैसे, और उस पर मकान हम बांधते हैं। कोने में रह गया मतलब क्या है, वो रह गया वैसे ही। तो इसलिए हालांकि इसमें अर्थ भी नहीं निकल रहा, इसलिए मैं आपको मार्क नहीं देख पाऊंगा, लेकिन ये पासिंग क्वेश्चन भी नहीं है, तो इसलिए किसी को भी मैं इस पर मार्क्स नहीं दे पाऊंगा। तो फर्स्ट राउंड कंप्लीट, और सिर्फ एक टीम ने यहां पर सही जवाब दिया है। मेहनत करने की जरूरत है। सो अभी हमारा नेक्स्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग राउंड, बजर राउंड। तो ये चार सवाल है और चार सवाल अलग अलग प्रकार के हैं। पहला सवाल सिंपल है, मैं सीधा सवाल करूंगा। मैं सवाल करने के बाद आपको बजर दबाना है। स्क्रीन में सवाल आने के पहले ही आपने बजर दबा दिया तो हम कहेंगे ठीक है आप जवाब दे दीजिए, सवाल नहीं पूछा जाएंगे। तो इसलिए सवाल जाना जरूरी है। सही जवाब के लिए 20 पॉइंट मिल जाएंगे आपको, ठीक है। लेकिन अगर गलत किया तो आपको 20 पॉइंट माइनस हो जाएंगे। हालांकि तीन टीम को अभी तक स्कोर नहीं है तो माइनस पे चले जाएगा, लेकिन 20 पॉइंट मिलने का भी गुंजाइश है। रेडी है? सिंपल सवाल, आप सभी रेडी है? तो सवाल नंबर 1 ये है आपका सवाल, आप सभी के स्क्रीन पर सवाल आ जाए। हेरोद के भाई फिलिप की पत्नी का नाम क्या था? यहां पर सेंट मैथ्यू,
हेरोदियस।
हेरोदियस, सही है? पूरी तरह से पक्का लॉक किया जाए, करते हैं, लॉक करते हैं। और कंप्यूटर जी बताइए ये जवाब सही है? और कंप्यूटर कहता है ये जवाब जो है बिल्कुल सही है, और इसके साथ आपको 20 पॉइंट्स, 20 पॉइंट्स, बहुत बधाई। अभी second question, buzzer round second question, ये बहुत और सरल है। आपके स्क्रीन में एक चित्र आने वाला है, आपको ये एक प्रभु का दृष्टांत से है, वो दृष्टांत आपको हमें बताना है।